नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि कुछ बातें हैं हमारे अंदर या किसी के अंदर या आपके अंदर, या कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हमें आगे बढ़ने से रोकता है। तो ऐसी कौन सी बातें हैं? कभी कुछ बहाने होते हैं, कभी कुछ चीजें ऐसी होती हैं हमारे अंदर जो हमें आगे बढ़ने नहीं देता, हमें सफल नहीं होने देता है। तो यदि हम उन बातों को समझ लें, उन बातों को जान लें, तो फिर हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। दुनिया में कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो अमीर बनना नहीं चाहता, जो सफल होना नहीं चाहता है? हम में से लगभग सभी लोग अमीर बनना चाहते हैं, सफल होना चाहते हैं, पर क्या सभी लोग सफल हो पाते हैं? क्या सभी लोग अमीर बन पाते हैं? तो इसका जवाब ज्यादातर ना में होगा। तो ऐसा कौन सा कारण है, कौन से बहाने हैं? यदि वो बहाना है या वो कमी है तो हमें उसे दूर करना है। तो चलिए इस वीडियो में हमको वही बताने जा रहे हैं आपको कि वो कौन सी कमजोरियाँ हैं जिसे हमें दूर करना है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं पहली चीज से। पहला चीज है हमारे अंदर का डर। ये वीडियो लंबा भी हो सकता है तो मैं इसे दो पार्ट में बनाऊँगा ताकि आपके लिए आसानी हो जाएगी, ताकि आप बोर नहीं होंगे लंबे वीडियो में। तो सफलता पाने में रोकता है हमें डर, इंसान का डर, और उसका डर ही उसे जीवन में SUCCESS नहीं होने देता है। अपना डर ही हमें जीवन में फोकस नहीं रखने देता है। तो इंसान का डर कैसा होता है? इंसान का डर यह होता है कि कहीं मेरे जीवन में मैं कुछ करने चाहूं, कुछ रिस्क उठाऊं और यदि उसमें सफल नहीं हुआ तो फिर आज जो है हमारे पास उससे मैं हाथ धो बैठूँगा। देखिए, जब तक आप रिस्क नहीं लोगे तब तक सिक्स नहीं लगेगा। आप छलांग लगाकर तो देखो, आसमान चीर दोगे आप। जब तक हम अपने अंदर के डर को नहीं मारेंगे, उसको खत्म नहीं करेंगे, समाप्त नहीं करेंगे, तब तक हम अपने लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएँगे। किसी भी काम की शुरुआत करने की कोशिश तो हमें करनी ही पड़ेगी। सफलता तो बाद की बात है। और यदि हमें हमारे जीवन में सफल होना है तो अपने अंदर के डर को मिटाना होगा, सबको, आपको, हमें। दूसरा, हम पहले ही सोच लेते हैं यह बहुत मुश्किल काम है, ये काम मुझसे नहीं होगा।
कभी-कभी हम काम को शुरू किए बिना ही ये मान लेते हैं कि काम तो बहुत मुश्किल है भाई, ये काम मुझसे नहीं हो सकता है। ऐसा कहने से काम और मुश्किल लगने लगता है और फिर या तो शुरू ही नहीं होता है, और अगर शुरू हो भी गया तो पूरा होने से पहले खत्म भी हो जाता है। तो भाई ये बहाना तो बनाना छोड़ दीजिए, और कितना भी मुश्किल से मुश्किल काम हो, हमेशा कहें कि ये काम तो बहुत आसान है, इसे तो मैं आसानी से कर जाऊंगा। फिर मेहनत और लगन से काम को कीजिए, फिर देखिए काम कितना आसान लगेगा। दूसरा लोग ये सोच लेते कि मैं इस काम के योग्य नहीं हूं, मेरे पास योग्यता नहीं है, मैं ये नहीं कर पाऊंगा। जो लोग ये बहाना बनाते हैं कि मैं योग्य नहीं हूं या मेरे पास इस कार्य करने की क्षमता नहीं है, योग्यता नहीं है, वे लोग दरअसल अपने आप से दो बात कह रहे होते हैं। कौन सी दो बातें? या तो वे अपनी योग्यता को बहुत ही कम आंक रहे हैं, या फिर वे उस क्षेत्र में सफल लोगों की योग्यता को बहुत ज्यादा आंक रहे हैं। देखिए, कभी-कभी ये बात मायने नहीं रखती है कि आपके अंदर कितनी बुद्धि है, कितनी योग्यता है, बल्कि हमेशा ये बात मायने रखती है कि आप अपनी बुद्धि, योग्यता का इस्तेमाल किस तरह से करते हैं। जीवन में सफल होने के लिए किस कभी भी उच्च शिक्षा, डिग्री, डिप्लोमा जरूरी नहीं होती है। मैं भी दो तीन दिन पहले मैं पढ़ रहा था मुकेश अंबानी जी का, सॉरी इनका धीरूभाई अंबानी जी का, कि भाई उन्होंने बहुत उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं की थी, पर आज हम उनके फॉलोअर हैं। तो सफल होने के लिए जो चीज सबसे जरूरी है वह हुनर, अपनी खूबी की पहचान करके उसे तराशना। और ये आपको करना, बहुत से ऐसे एग्जाम्पल मिलेंगे आपको पूरी दुनिया में जहां पे डिग्री क्वालिफिकेशन कुछ नहीं है पर वो आदमी SUCCESS है। 80% चांसेस आपको ऐसे ही मिलेंगे, 80% लोग आपको ऐसे मिलेंगे। तो ये बहुत कठिन अथवा असंभव सा प्रतीत होता है ये काम, ये सब बातें आप दिमाग से निकाल दीजिए। मैं इतना योग्य नहीं हूं, मेरे पास पैसा नहीं है, स्मार्ट नहीं हूं, बेकार की बातें हैं। फौरन ऐसी बातों को, ऐसी सोच को आप दिमाग से निकाल दीजिए। बहुत लोग बोलते हैं मेरे पास समय नहीं है, पैसा नहीं है, प्रतिभा नहीं है। तो हम अक्सर उस चीज के बारे में गौर करते हैं जो हमारे पास नहीं होता है, जैसे पैसा, समय या फिर टैलेंट। उदाहरण के तौर पे अगर आपको लगता है कि आपके पास काम करने के लिए योग्यता नहीं है या फिर कोई स्किल नहीं है, तो ऐसे तरीकों को खोजो आप, या फिर कहीं से ट्रेनिंग लीजिए जिससे आपकी मुश्किल आसान हो जाए। और उन चीजों पर ध्यान बंद, देना बंद कर दें जो आपके पास नहीं है, बल्कि उन चीजों के पास ध्यान दें जो आपके पास है, आपके पास है। आपके पास हमेशा नई शुरुआत करने के मौके होंगे। नई शुरुआत करने के लिए सबसे पहले ये जाने कि अपने काम को बेहतर ढंग से करने के लिए आपको किन चीजों की जरूरत है और फिर उसे हासिल करने में जुट जाए।
एक और कमजोरी होती है, एक और बहाना होता है कि मैं इसे किसी और दिन कर लूंगा। छोटे-छोटे या बड़े-बड़े काम को कल पर नहीं छोड़ें, क्योंकि कल क्या होगा इसे कोई नहीं जानता। और फिर अगर आप किसी काम को आज नहीं करना चाहते हैं तो क्या गारंटी है कि आप उसे कल कर ही लोगे। एक और हमारी कमजोरी होती है दूसरों को देखना। इस वजह से भी हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं, क्योंकि वो दूसरों को देखता है। हमें अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो हमें कभी दूसरों को नहीं देखना है, खुद के काम को इंप्रूव करते रहना है। उसने क्या किया, वो किस तरह अपना काम करता है, हमें इसे कोई मतलब नहीं रखना है। जैसे मैंने आपको एक कंपनी का उदाहरण देता हूं। अगर कोई आपका कंपटीटर आपके जैसा बिजनेस करता है तो आपको उसे नहीं देखना है। यदि वो आपसे अच्छा भी करता है तो आपको नहीं देखना है, आपसे बुरा भी करता है तो आपको उससे कोई मतलब नहीं रखना है। बस अपने काम पर आपको पूरा फोकस रखना है। बहुत लोगों को अपने ही काम पे विश्वास नहीं होता है, तो ये भी अपने हमारे अंदर नहीं होना चाहिए। कई लोग जो काम करते हैं वो लोग उस काम से खुश नहीं रहते हैं, क्योंकि उनको अपने काम पर विश्वास नहीं है। और इसी वजह से दुनिया के कई लोग जीवन भर अपना काम तो करते हैं, पर वो सदैव यही सोचते रहते हैं कि मैं जो काम कर रहा हूं उसमें तो कोई लाइफ ही नहीं है, ना इस काम की कोई वैल्यू है। और ऐसे लोग सदैव अपने काम को कोसते रहते हैं। कहां से अमीर बनेंगे, कहां से ज्यादा सफल होंगे। आधे लोग तो पहले काम करने से पहले रिजल्ट की चिंता करते हैं कि इसका रिजल्ट क्या होगा, परिणाम क्या होगा। और हम लोग की सबसे बड़ी मिस्टेक यही है कि हम रिजल्ट की चिंता करते हैं। आप अपने बिजनेस में जो भी काम कर रहे हैं, जो भी जॉब कर रहे हैं, कुछ भी, उसमें सफलता पानी है, आपको उसमें आगे बढ़ना है, तो आपको अपने काम पर फोकस करना है और कभी भी रिजल्ट के बारे में नहीं सोचना है। आप गीता का ही लाइन लेके आप सच आगे बढ़ते रहो, कर्म करो, फल जरूर मिलेगा। आप केवल अपने काम पर कड़ी मेहनत और कठोर परिश्रम की शक्ति दिखाइए और उसे करते रहिए। जब आपका काम अपने स्वरूप में आएगा तब आपको अपने आप उसमें सफलता मिलती चली जाएगी। तो इन सब बातों को आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ने के बारे में कुछ लोग सोचते ही नहीं है। जो लोग सारी जिंदगी एक ही तरह की जिंदगी जीते रहते हैं, वो दरअसल अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने के बारे में नहीं सोचते हैं। वो अपने उस एक काम को ही करते रहते हैं और उसी में अपनी सारी जिंदगी गुजार देते हैं। वो अपने काम को बढ़ाने के बारे में या अपने व्यवसाय या नौकरी को बदलने के बारे में सोचते ही नहीं है। तो सोचना बहुत जरूरी है।
सोचते भी हैं तो शुरुआत नहीं करते हैं। बहुत लोग सोचते रहते हैं कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, शुरुआत नहीं करते वो। मैं अपनी लाइफ में बहुत से ऐसे लोगों को देखा है जो सोचते तो बहुत हैं कि मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, मैं ये बनूंगा, वो बनूंगा, लेकिन उस काम को करने के लिए ज़रूरी कदम नहीं उठाते हैं या उस काम की शुरुआत ही नहीं करते हैं। उस काम की शुरुआत ना कर पाने की वजह से ही वे अपनी ज़िंदगी में पिछड़ जाते हैं। तो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के बारे में सिर्फ सोच भी लिया है तो आपने लगभग आधी जंग जीत ली है, क्योंकि लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, सफलता हासिल करने के लिए एक सोच की तो जरूरत होती है। जब आपको अपनी सोच को हकीकत में बदलने के लिए जिन जिन चीजों की जरूरत है, जिस योग्यता की जरूरत है, उनको पूरा कीजिए। शुरुआत तो कीजिए आप। आप शुरुआत करो, सारी कायनात मिलके आपको उसमें मदद करेगी। बहुत लोग ये बहाना बनाते हैं कि मैं पहले भी असफल हो चुका हूं, मैं बार-बार फेल हो चुका हूं, ये काम नहीं करना मुझे। ये एक बहाना है जो लोगों को आगे बढ़ने से रोकता है। एक दो बार या कई बार असफल होने से लोग ये मान लेते हैं कि वो अब कभी भी सफल नहीं होंगे या इस काम में सफल नहीं होंगे, आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं। अगर आप पहले कभी असफल हुए हैं या बार-बार असफल हुए हैं तो कहीं ना कहीं आपकी ही कमी है, कहीं ना कहीं आपकी तैयारी में कमी है, कहीं ना कहीं आपकी लगन, मेहनत, एकाग्रता या आपके दृढ़ संकल्प की ही कमी है। तो सकारात्मक होकर अपनी कमियों का पता लगाइए, उन वजहों का पता लगाइए जिसके कारण आप बार-बार असफल हो रहे हैं। फिर उन कमियों, वजहों को दूर करके एक बार फिर सकारात्मक होकर पूरी मेहनत, लगन और दृढ़ निश्चय के साथ दोबारा कोशिश करें। तब तक करते रहें कि जब तक आप सफल ना हो जाएं। तो यदि आप भी इन चीज़ों को फॉलो करोगे, इन चीज़ों को बारीकी से सोचोगे, तो निश्चित तौर पे आपको आगे बढ़ने से, सफल होने में, अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।